अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सब अच्छे से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपकी साइंस टीचर हूँ। तो हम पढ़ रहे थे चैप्टर Rocks and minerals. कल हमने पढ़ा ये जो रॉक्स होते हैं, चट्टानें या पत्थर, ये हर एक जगह पे पाए जाते हैं, चाहे पहाड़ी हो या बड़े-बड़े पहाड़ हो या समंदर हो, रिवर्स में या वैलीज़ में, वादियों में, ठीक है। और जो हमने पढ़ा था ये जो रॉक्स होते हैं ये डिफरेंट काइंड्स के होते हैं और हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इनका इस्तेमाल करते हैं। जो हम चाक से लिखते हैं ब्लैक बोर्ड पे, वो भी एक किस्म का रॉक होता है, ठीक है। रॉक्स जो होते हैं ये कुछ हार्ड होते हैं, सख्त होते हैं, और कुछ रॉक्स जो होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। कुछ रॉक्स जो होते हैं वो रफ होते हैं, लेकिन कुछ रॉक्स बहुत स्मूथ और शाइनी होते हैं, ठीक है। आज हमें पढ़ना है काइंड्स ऑफ रॉक्स, जो पेज नंबर 102 पे है। Kinds of rocks. The different kinds of rocks are marble, granite, sandstone, slate, coal and limestone. तो ये जो मुख्तलिफ़ किस्म के रॉक्स है, पहला है मार्बल, ये मार्बल है। दूसरा है ग्रेनाइट, ये भी एक किस्म का रॉक है। थर्ड वन is sandstone, ये है सैंडस्टोन जो एक रॉक है, ठीक है। और उसके बाद है स्लेट, ये भी एक किस्म का रॉक है। नेक्स्ट है कोल, कोयला जो है ये भी एक किस्म का रॉक है। और लाइमस्टोन जो है ये भी एक किस्म का रॉक है। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के रॉक्स है। आया समझ? उसके बाद हम पहले पढ़ेंगे marble. Marble is a hard rock. It has different colours. It is used for making statues and buildings. The famous Taj Mahal of Agra is made up of white marble. तो ये जो रॉक्स है ये क्या है, ये मुख्तलिफ़ किस्म के हैं। तो पहला जो है मार्बल, ये एक किस्म का रॉक है, लेकिन ये हार्ड रॉक माना जाता है, बहुत सख्त है ये। इसके डिफरेंट कलर्स होते हैं, मुख्तलिफ़ कलर्स होते हैं। और ये जो रॉक्स, ये जो मार्बल होता है ये हम इस्तेमाल करते हैं स्टैचूज़ मतलब मुजस्समे बनाने में या इमारतें बनाने में। और आप लोगों ने देखा होगा ये जो ताजमहल है जो कहाँ पे है, जो आगरा में है, ये भी किसका बना होता है, ये भी वाइट मार्बल का बना होता है, ठीक है। ये पिक्चर में आप देख सकते हैं। उसके बाद है next granite. It is a hard rock. It's reddish, greenish और greyish in colour. You may have a granite slab in your kitchen. It's also used for making floors and statues.
तो दूसरा काइंड जो है रॉक्स का वो क्या है? वो है ग्रेनाइट, ठीक है। ये जो ग्रेनाइट होता है ये भी एक हार्ड रॉक है, बहुत सख्त होता है। इसके भी डिफरेंट कलर्स होते हैं, या तो ये ग्रेइश होता है या ये रेडिश होता है या ग्रीनिश भी होता है, ठीक है। इसके भी डिफरेंट कलर्स होते हैं। और ये जो ग्रेनाइट है ये हम इस्तेमाल करते हैं, ग्रेनाइट स्लैब जो हम किचन में बनाते हैं, ठीक है, उसके लिए इस्तेमाल होता है। और ये जो ग्रेनाइट है ये भी इस्तेमाल होता है मुजस्मे बनाने के लिए और फ़र्श पे हम ये इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा ग्रेनाइट। उसके बाद है sandstone. It's a hard rock, it's yellow और red in colour. It's used for making buildings. The Red Fort in Delhi is made up of red sandstone. तो नेक्स्ट काइंड ऑफ रॉक जो है वो है सैंडस्टोन। ये है सैंडस्टोन। ये भी हार्ड रॉक होता है, लेकिन इसके जो कलर होता है या तो ये येलो होता है या तो ये रेड कलर होता है सैंडस्टोन, ठीक है। और ये जो सैंडस्टोन है ये भी हम बिल्डिंग्स बनाने में इस्तेमाल करते हैं। और ये जो रेड फोर्ट है, ये है रेड फोर्ट जो दिल्ली में है, ये भी किसका बना होता है? ये भी रेड सैंडस्टोन का बना है, ठीक है। उसके बाद slate. It's a soft rock, it's black in colour, it's used for making black boards, roofs and slates for writing. Next kind of rock जो है वो है स्लेट, ठीक है। ये जो स्लेट है ये सॉफ्ट रॉक होता है, ये उतना सख्त नहीं होता है, ये ब्लैक कलर का होता है, यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हैं। और ये हम इस्तेमाल करते हैं ब्लैक बोर्ड्स बनाने में, ठीक है, या स्लेट्स बनाने में जो हम फिर लिखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, या जो रूफ्स होते हैं वो भी इसके बने होते हैं स्लेट के, ठीक है। Chalk is also a soft rock, it's used to write on the blackboard. और नेक्स्ट काइंड ऑफ रॉक जो है वो है चॉक। ये भी एक किस्म का रॉक होता है, लेकिन ये भी सॉफ्ट होता है, उतना सख्त नहीं होता है। आप लोगों ने देखा होगा इसको हम आराम से तोड़ सकते हैं, ये उतना सख्त नहीं होता है। और ये हम इस्तेमाल करते हैं ब्लैक बोर्ड्स पे लिखने के लिए, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे मैंने कुछ वर्ड्स को अंडरलाइन किया है, आप भी इन वर्ड्स को अंडरलाइन करेंगे और स्पेलिंग्स भी लर्न करेंगे और इस पेज की अच्छे से रीडिंग भी करेंगे, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।